नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel Job Alert Guru में। आज हम आपको बताने वाले हैं छात्रवृत्ति 2020 के बारे में। दोस्तों, इसके लिए नया नियम जारी हो गया है 2019 में। हमारे द्वारा दोस्तों आपको छात्रवृत्ति योजनाएं जो भी होती हैं उन सभी के बारे में डिटेल में आपको बताया जाएगा। आप फॉर्म किस तरह से भर सकते हैं, अगर आपको ऑब्जेक्शन मिल जाता है तो आप ऑब्जेक्शन किस तरह से क्लियर कर सकते हैं और किस छात्रवृत्ति योजना में आपको कितने परसेंट छात्रवृत्ति है वो वापस दी जाती है। यानी कि मान लीजिए अगर आपकी फीस चालीस हज़ार है तो आपको कितनी छात्रवृत्ति दी जाएगी, ये सभी जानकारी आपको डिटेल में बताई जाएगी। तो दोस्तों आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपके समझ में आ जाए। और दोस्तों अभी तक आपने Job Alert Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको सूचना मिल जाए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको बताते हैं छात्रवृत्ति योजना 2019-20 के बारे में। हम आपको दो छात्रवृत्ति के बारे में बताएंगे, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी और एक स्टेट गवर्नमेंट की होगी। दोस्तों सबसे पहले आपको SSO ID में रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आपका रजिस्ट्रेशन पहले से किया हुआ है तो आपको अपनी SSO ID लगाना है और पासवर्ड लगाना है, लॉगिन पर क्लिक कर देना है। अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आप भामाशाह नंबर लगाकर कर सकते हैं, आधार नंबर लगाकर कर सकते हैं, अपने जीमेल अकाउंट से यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद में आपको अपनी SSO ID मिल जाती है और पासवर्ड आप अपनी तरफ से लगा देते हैं। तो उसके बाद में आपको लॉगिन करना है। दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। ये शुरुआती है कि आप किस तरह से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसके बाद में आप किस तरह से फॉर्म भर सकते हैं, उसके बाद में आपको अगर ऑब्जेक्शन मिल जाए तो आप ऑब्जेक्शन किस तरह से क्लियर कर सकते हैं, आप अपने फॉर्म का स्टेटस किस तरह से देख सकते हैं। यह सभी जानकारी हमारे द्वारा आपको इस वीडियो के माध्यम से step by step point to point आपको बताई जाएगी। SSO ID और पासवर्ड लगाना, उसके बाद में एंटर कैप्चा, यहाँ पर आपको जो नंबर दिए जाएंगे वही नंबर आपको लगाना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको थोड़ा सा समय लगेगा, आप डैशबोर्ड पर पहुंच जाएंगे। SSO का डैशबोर्ड ओपन होते ही आपको यहाँ पर इस तरह से दिखाई देगा। अगर आपने पहले स्कॉलरशिप का ऑप्शन ओपन किया तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मिल जाएगा। अगर आपका एप्लीकेशन इस तरह से ओपन हो रहा है डैशबोर्ड तो यहाँ पर आप सर्च में SCS लिखें, यहाँ पर स्कॉलरशिप का पोर्टल से संबंधित जो आइकन दिया गया है वो आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो स्कॉलरशिप का जो फॉर्म है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा, यानी कि स्कॉलरशिप का डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है न्यू एप्लीकेशन। जैसे ही आप न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर छात्र का जो बायोमेट्रिक है वो किया जाना है, यानी कि आपके आधार से ऑथेंटिफिकेशन किया जाना है। अगर आपके पास बायोमेट्रिक मशीन है तो आप बायोमेट्रिक से अपना फिंगर है वो स्कैन कर सकते हैं, अन्यथा आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आप यहाँ से OTP भेज सकते हैं। जैसे ही आप OTP भेजेंगे तो आपके मोबाइल पर छह अक्षर का OTP आ जाएगा, उसे आप 10 मिनट के अंदर अंदर यहाँ पर आपको लगाना है और OTP मान्य पर क्लिक करना है। जैसे ही आपका आधार ऑथेंटिफिकेशन हो जाएगा उसके बाद में आपके योजनाएं, दो योजनाएं आपको मिलेगी, एक है सेंट्रल गवर्नमेंट की और दूसरी है स्टेट गवर्नमेंट की। एक है अन्य पिछड़ा वर्ग utter metric छात्रवृत्ति और दूसरी है मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति।
दोस्तों, दोनों ही छात्रवृत्तियाँ अलग अलग है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की है, एक स्टेट गवर्नमेंट की है। पहले वाली छात्रवृत्ति में आपको इस छात्रवृत्ति में जितनी आपकी कॉलेज की फीस है वो सभी रिफंड होगी। यहाँ पर दिया गया है रिफंडेबल फीस हंड्रेड परसेंट, यानी कि आपकी जो इस कॉलेज की फीस है या स्कूल की फीस है जितनी भी है वो सभी हंड्रेड परसेंट रिफंडेबल है। इसमें बीपीएल या फिर जो दिव्यांग हैं या फिर तलाकशुदा के पुत्र पुत्री हैं या फिर विधवा के पुत्र पुत्री हैं या फिर अन्तोदय कार्ड है या फिर बीपीएल कार्ड है तो आप इस छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और, और मैक्सिमम जो आय दी गई है वो डेढ़ लाख रुपए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी इससे ज़्यादा है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अब हम आपको बता दें मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति के बारे में, ये आपको 50% फीस आपको रिफंड करेगा, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा इस छात्रवृत्ति योजना में आपको पाँच हज़ार रुपये तक छात्रवृत्ति मिलेगी। इस छात्रवृत्ति में भी वही पात्रताएं दी गई है, सिर्फ आय का जो मैक्सिमम दिया गया है वो पाँच लाख है, यानी कि पाँच लाख तक जिनकी आय है वो इस छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीपीएल हैं या फिर अन्तोदय कार्ड धारक हैं या फिर एससी एसटी या फिर विधवा या फिर तलाकशुदा के पुत्र पुत्री हैं तो आप इस छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोनों ही छात्रवृत्ति में इसी साल नया नियम जोड़ा गया है। आपने पिछले वर्ष में जो पास किए उसमें आपके 60% अंक होना जरूरी है। अगर आपके 60% नहीं है तो आप दोनों ही छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई कर देते हैं तो आपको ऑब्जेक्शन है वो तुरंत मिल जाता है। तो इसलिए आप जिस भी छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करें आपके पिछले ईयर में, मान लीजिए अगर आप फर्स्ट ईयर पास किया है, अगर आपने सेकंड ईयर में अप्लाई कर रहे हैं छात्रवृत्ति के लिए तो आपके फर्स्ट ईयर में 60% अंक होना जरूरी है, तभी आप दोनों छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। छात्रवृत्ति सिलेक्ट करने के बाद में आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपसे अकाउंट नंबर पूछा जाएगा, यानी कि आप इसी अकाउंट नंबर में छात्रवृत्ति चाहते हैं तो आपको यस पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको डायरेक्टरेट, विद्यालय, पॉलिटेक्निक या फिर विश्वविद्यालय, दोस्तों ये ऑप्शन आपको ध्यानपूर्वक भरना होगा। अगर आपकी डिग्री मार्कशीट यूनिवर्सिटी दे रहा है तो आपको विश्वविद्यालय सेलेक्ट करना है। अगर आपकी डिग्री या फिर मार्कशीट है वो किसी बोर्ड या फिर स्कूल से मिल रही है तो आपको पहले वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप आईटीआई के लिए भी छात्रवृत्ति अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ रहे हैं तो पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, बीएड, बीएससी के बीएसटीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको विश्वविद्यालय सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद में यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है, उसके बाद में आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, स्कूल सेलेक्ट करना है, उसके बाद में आपका कोर्स क्या है वो सिलेक्ट करना है, उसके बाद में आप किस ईयर में पढ़ रहे हैं तो वो ईयर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद डेट ऑफ एडमिशन यहाँ पर एक सात दो हज़ार उन्नीस लिखें। उसके बाद में लास्ट एग्जाम, अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण आपने क्या की है, first year, second year, third year जो भी की है ईयर या फिर सेमेस्टर, वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद में last exam passed roll number लगाने हैं। अगर आपने फर्स्ट ईयर पास किया है, सेकंड ईयर के लिए छात्रवृत्ति अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट ईयर का रोल नंबर लगाना और फर्स्ट ईयर में आपकी कितने परसेंट नंबर है वो परसेंट लगाना है।
अगर दोस्तों आपका सेमेस्टर वाइज है, अगर आपके एक साल में दो मार्कशीट आती है, मान लीजिए अगर आप डिप्लोमा कर रहे हैं या फिर बीटेक कर रहे हैं तो आपकी एक साल में दो मार्कशीट आनी है। अगर आप फोर्थ सेमेस्टर के लिए छात्रवृत्ति अप्लाई कर रहे हैं तो आपको थर्ड और फोर्थ दोनों की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। थर्ड और फोर्थ दोनों सेमेस्टर की आपको जेपीजी फाइल से पीडीएफ में बनाना है और चूज फाइल पर क्लिक कर अपलोड कर देना है। लेकिन आपने जो अंतिम परीक्षा उत्तीर्ण की उसमें साठ परसेंट नंबर होना जरूरी है। उसके बाद में आता है क्या आपके पिछले वर्षों में कोई अंतर है, अंतराल है, तो आप यहाँ से यस सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में एफिडेविट अपलोड कर सकते हैं। क्या आप छात्रावासी हैं है तो यस सेलेक्ट करना है और गवर्नमेंट है या नहीं है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। छात्रावास की रसीद आपको अपलोड करनी होगी कि छात्रा की वास की आप कि छात्रावास की आपने कितनी फीस दी है। क्या आप स्वयं विधवा हैं तो नो नो, यहाँ पर आपको नो ही सेलेक्ट करना है। अगर आपके ये ऑप्शन लागू होते हैं तो आप यस सेलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा आप इसे नो सेलेक्ट करें। उसके बाद में अगला पॉइंट है फीस डिटेल से संबंधित। यहाँ पर आपको अपनी कॉलेज या फिर स्कूल की जितनी भी फीस आपने दी है वो टोटल फीस आपको यहाँ पर लिखनी होगी, टाइप करनी होगी। लेकिन फीस है वो पचास हज़ार से अगर आपकी ज़्यादा है तो आपके आय प्रमाण पत्र में पैन कार्ड नंबर होना जरूरी है। अगर आपकी पचास हज़ार से कम है तो आपको पैन कार्ड नंबर की जरूरत नहीं रहेगी। यहाँ पर आपको फीस रिसिप्ट, आपने जो कॉलेज में फीस दी है उसके बदले में आपको कॉलेज ने रसीद दी है, वो रसीद आपको यहाँ पर जेपीजी या फिर पीडीएफ में अपलोड करना होगा। उसके बाद में ये ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना होगा, उपरोक्त ऑनलाइन आवेदन में मेरी द्वारा दी गई जानकारी है वो सत्य है और सही है, तो यहाँ पर आपको ये सिलेक्ट करने के बाद में सबमिट करना है। दोस्तों अगर आप नया फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो उससे पहले, इस फॉर्म से पहले आपको एक प्रोफाइल अपडेट की जाएगी। उसमें आपके आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, दसवीं की मार्कशीट पूछी जाएगी, वो स्कैन होना चाहिए और आप अपनी प्रोफाइल है वो छात्रवृत्ति की अपडेट कर दें, सबमिट कर दें। उसके बाद में जैसे ही आप न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म आप भर पाएंगे। अब हम आपको बता दें फॉर्म भरने के बाद में अगर आपके पास ऑब्जेक्शन आ जाता है, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ऑब्जेक्शन आए हुए हैं, तो इस ऑब्जेक्शन को आप कैसे क्लियर करेंगे। यहाँ पर आपको एरो का निशान दिया गया, इस एरो के निशान पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके ऑब्जेक्शन वाले फॉर्म में चले जाएंगे, यानी कि आपकी छात्रवृत्ति का फॉर्म जिस टाइम आपने अप्लाई किया था वही फॉर्म आपके सामने दोबारा से ओपन होगा। जैसे ही ओपन होगा यहाँ पर आपको ऑब्जेक्शन दिखा दिया जाएगा कि आपके फॉर्म में क्या ऑब्जेक्शन है, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या ऑब्जेक्शन है। यहाँ पर दोस्तों इस फॉर्म में जो फॉर्म भरा गया था, जो पिछली साल की अंक तालिका थी उसमें साठ परसेंट नंबर नहीं थे। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी हाल ही में एक नया नियम जारी किया गया जिसमें पिछली वर्ष में जो छात्र ने उत्तीर्ण किया उसमें साठ परसेंट नंबर होना जरूरी है।
अगर आपका 60 परसेंट नंबर नहीं है तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, यानी कि इस छात्रवृत्ति के लिए आप एलिजिबल नहीं है। तो इस ऑब्जेक्शन को क्लियर करने के लिए पिछले साल की मार्कशीट में 60 परसेंट नंबर होना चाहिए। तो आपने जो पिछले साल में जो मार्कशीट उत्तीर्ण किए उसके लिए आप रिवलेशन का फॉर्म भरा दें। हो सकता है पीछे वाली मार्कशीट में आपके साठ परसेंट नंबर है वो कंप्लीट हो जाए, तभी आप इस ऑब्जेक्शन को क्लियर कर सकते हैं। अगर नहीं था, अगर आपके पास कोई और ऑब्जेक्शन है आय प्रमाण पत्र से संबंधित, तो आपको दोस्तों इस वेबसाइट पर जो आय प्रमाण पत्र का फॉर्मेट दिया गया उसी में आपको अपना आय प्रमाण पत्र लगाना है। जिस फॉर्म में जो भी ऑब्जेक्शन दिया जाएगा वहां आपको यहाँ पर आपको साफ साफ दिया जाएगा कि आपने क्या गलती की है, आपको क्या अपलोड करना है, तो वो आपको यहाँ पर सही जानकारी भरना है, सही अपलोड करना है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर है वो परसेंटेज कम है इसलिए ये ऑब्जेक्शन दिया गया है। ऑब्जेक्शन जैसे ही आप यहाँ पर अपलोड कर देते हैं, मान लीजिए साठ परसेंट मार्कशीट की अपलोड कर देते हैं, पिछले सेमेस्टर की आपने रेवलेशन करवाई, आपके चार पाँच नंबर कम थे वो कंप्लीट हो गए। उसके बाद में यहाँ पर रिमार्क में ओके लिखना है और ये ऑप्शन आपको सिलेक्ट करने है। उपरोक्त ऑनलाइन आवेदन में मेरे द्वारा दी गई जानकारी है, तथ्य है वो पूर्णतः सत्य है, इसे सेलेक्ट करना और अपडेट कर देना है। जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो आपका ऑब्जेक्शन है वो क्लियर हो जाएगा। अब हम आपको बता दें, अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार का कोई ऑब्जेक्शन नहीं है तो आपका फॉर्म के लिए क्या प्रोसेस है, यानी कि स्टेप क्या है। सबसे पहले आप फॉर्म भरेंगे, उसके बाद में आपकी कॉलेज या फिर स्कूल है उसके द्वारा अप्रूव किया जाएगा, उसके बाद में डीएलओ के द्वारा अप्रूव किया जाएगा। डीएलओ के द्वारा अप्रूव किए जाने के बाद में डीएलओ के द्वारा ही बिल जनरेट हो जाएगा। बिल जनरेट होने के बाद में स्कॉलरशिप है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूटेड, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। पिछले दो साल की स्कॉलरशिप है वो दी जा चुकी है और अभी इस साल की हाल ही में बिल जनरेट हो गया। तो बिल जनरेट होने का मतलब है कि आपकी स्कॉलरशिप पास हो गई है, सिर्फ आपके खाते में पैसे आने बाकी है। तो यहाँ पर स्टेप देख सकते हैं, सबसे पहले फॉर्म भरा गया था, उसके बाद में इंस्टीट्यूट पेंडिंग था, उसके बाद में पेंडिंग डीएलओ, उसके बाद में डीएलओ ने अप्रूव किया, उसके बाद में पेमेंट सेक्शन किया, उसके बाद में बिल जनरेट किया। ये प्रक्रिया रहती है। अब बिल जनरेट हो गया, उसके बाद में पेमेंट सेक्शन हो जाएगा और पेमेंट सैंक्शन होने के बाद में है वो आपके खाते में पैसे हैं वो आ जाएंगे, यानी कि आपकी छात्रवृत्ति है वो इतने स्टेप से गुजरकर आपके खाते में आती है। तो दोस्तों ये प्रक्रिया सभी के फॉर्म में होती है। अगर आप छात्रवृत्ति का फॉर्म अप्लाई करते हैं उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए तो ये प्रक्रिया होती है। आगे हम बताते हैं कि छात्रवृत्ति किस खाते में आएगी। दोस्तों ये आपके भामाशाह कार्ड में जो खाता नंबर लिंक है आपका उसी के खाते में आएगी। अगर आपका खाता खुद का स्टूडेंट का अपडेट नहीं है तो वो ये छात्रवृत्ति है वो भामाशाह के मुखिया है उसी के अकाउंट में आएगी। और दोस्तों इस फॉर्म के माध्यम से भी आप देख सकते हैं कि आपको कितनी छात्रवृत्ति मिली है, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं।
बिल संदर्भ संख्या, भुगतान स्वीकृति की डेट दी गई है, स्वीकृत राशि भी दी गई है कि कितने रुपए आपके अकाउंट में आए हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति का फॉर्म भर सकते हैं, ऑब्जेक्शन क्लियर कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने फॉर्म का है वो स्टेटस देख सकते हैं और इसी तरह से आप मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति का फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों ये उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति है, सेंट्रल गवर्नमेंट की है। भारत में कोई भी छात्र अप्लाई कर सकता है इस छात्रवृत्ति के लिए। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपके समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल विचार है तो आप हमें कमेंट जरूर करें और कमेंट कर बताएं हमारा वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी अपने मन का कंफ्यूजन निकाल सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।